नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल SUCHNA KENDRA पर आप तमाम नियोजित शिक्षकों एवं दर्शकों का पुनः स्वागत है। दोस्तों, अगर यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन को ज़रूर से ज़रूर दबाएँ ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से आप तक सही सही जानकारी मिल सके। दोस्तों, प्रायः ऐसा देखा जाता है कि स्वतंत्रता दिवस एवं गणतंत्र दिवस के अवसर पर संस्था के प्रधान अपने विद्यालय या संस्था में आए मुख्य अतिथि के रूप में सांसद, विधायक, जिला पार्षद, प्रखंड प्रमुख आदि के द्वारा उन्हें सम्मानित करने के उद्देश्य से झंडा फहराने को आमंत्रित करते हैं और मुख्य अतिथि निसंकोच झंडोत्तोलन करते हैं। लेकिन यह संवैधानिक अधिकारों का हनन माना गया है। इस संबंध में देवरिया निवासी नागेंद्र प्रसाद सिंह ने आरटीआई के माध्यम से लोक सूचना पदाधिकारी सह जिला शिक्षा पदाधिकारी छपरा से सूचना मांगी थी। आवेदक द्वारा सूचना मांगी गई थी कि 15 अगस्त एवं 26 जनवरी को सरकारी विद्यालय एवं सरकारी कार्यालयों पर झंडोत्तोलन का सही समय एवं झंडोत्तोलन का संवैधानिक अधिकार किसको है। लोक सूचना पदाधिकारी सह जिला शिक्षा पदाधिकारी सारण द्वारा दिए गए सूचना के अनुसार झंडोत्तोलन का सही समय पूर्वाह्न में ही है तथा झंडोत्तोलन का संवैधानिक अधिकार संस्था प्रधान को है। बता दें कि विगत कुछ वर्षों से विद्यालय प्रबंधन कमेटी के प्रधान अध्यक्ष द्वारा विद्यालय में झंडोत्तोलन किया जा रहा है। विद्यालय प्रबंधन कमेटी के पदेन अध्यक्ष विद्यालय के प्रधान नहीं हो सकता है। विद्यालय के प्रधान तो प्रधानाध्यापक ही होते हैं और ऐसी स्थिति में संवैधानिक अधिकार हस्तांतरित हस्तांतरित नहीं किए जा सकते हैं।